Hello friends, welcome to All India Guru. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं intelligence bureau के ऑफिशियल Notification के बारे में। तो आज जो है वो आईबी की तरफ से Security Assistant या जिसको हम एग्जीक्यूटिव बोलते हैं उसकी जो है वैकेंसी रिलीज की गई है। तो टोटल जो है वो एक हज़ार चौवन वैकेंसी यहाँ पर रिलीज की गई है। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि कौन कौन सी ये वैकेंसी है, कहाँ कहाँ पर जो है वो कितनी वैकेंसी निकाली गई है, क्या इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहने वाला है, कैसे आपको अप्लाई करना है, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। साथ में आपको बता दूं कि मैं Unacademy पर भी पढ़ाता हूं, वहां पर मैं लगातार SSC, bank, railway, civil services के कोर्सेज बना रहा हूं, जो कि आप अभी स्क्रीन पर यहां पर देख सकते हैं। तो यदि आपने अभी तक मुझे Unacademy Follow नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए link पर क्लिक करके आप मुझे Unacademy Follow कर सकते हैं। इसके लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप जो है वो डाउनलोड करना होगा और इंस्टॉल करने के बाद वहां पर शशांक कौरव लिखकर जब आप सर्च करेंगे तो मेरी प्रोफाइल आपको वहां पर मिल जाएगी। Follow बटन पर क्लिक करके आप मेरे सभी कोर्सेज को देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है intelligence bureau, ministry of home affairs, government of India. तो ये जो वैकेंसी निकाली गई है ये निकाली गई है Security Assistant Executive Exam, ठीक है, दोनों का मतलब एक ही होता है यहाँ पर। और ये जो है आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, online application are invited from Indian national, जो इंडिया में रहने वाले भारतीय हैं उनके लिए जो है ये वैकेंसी निकाली गई है, जो कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है Security Assistant post के लिए। तो ये आप यहाँ पर याद रखिए और बाकी डिटेल यदि आपको चाहिए तो आप इनकी वेबसाइट से भी जो है वो ले सकते हैं। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि कहाँ कहाँ पर कितनी वैकेंसी रिलीज की गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सब्सिडरी intelligence bureau या सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ पर दिए गए हैं। तो अगरतला, अहमदाबाद, अलग अलग जो है वो इंडिया के शहर यहाँ पर दिए गए हैं। और यहाँ पर वैकेंसी इस तरीके से आपको फिल करनी है कि यदि आपको कोई लैंग्वेज वहाँ की बनती है, जैसे कि यहाँ पर दिया बांग्ला, लुशाई, मिठाई, काबरू, यदि इनमें से कोई लैंग्वेज बनती है तो आप अगरतला के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गुजराती बनती है तो आप अहमदाबाद के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या आप अमृतसर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए पंजाबी बनना चाहिए। ऐसे ही भोपाल के लिए अप्लाई करना तो हिंदी बनना चाहिए। तो वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको वहाँ पर आनी चाहिए। तो ऐसी जगह के लिए आप फॉर्म यहाँ पर फिल कर सकते हैं। यहाँ पर बाकी वैकेंसी दी गई है कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए कितनी है, ओबीसी के लिए कितनी है, एससी, एसटी और टोटल वैकेंसी कितनी है। तो आप इस वीडियो को पॉज करके सारी चीज़ें देख सकते हैं, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके भी इसकी पूरी पीडीएफ वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी मैंने वैकेंसी यहाँ पर लिखी हुई है। तो यदि आप, यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप यहाँ पर टेलीग्राम चैनल की मैंने लिंक दे दी है, इस पर क्लिक करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। हमारा टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कीजिए और वहाँ पर जाकर आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि पोस्ट का नाम क्या है। तो पोस्ट मैंने आपको बता दी Security Assistant की ये पोस्ट है और ये जो है ग्रुप सी की पोस्ट है, ठीक है, नॉन गजेस्टेड ग्रुप सी की ये पोस्ट है। पे स्केल की यदि हम बात करें वेतनमान की तो ये है पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ तक और ग्रेड पे आपका दो हज़ार पेमेंट का है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जो है उसको देख सकते हैं। प्लस जो भी अलाउंस सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा दिए जाते हैं वो सारे आपको यहाँ पर मिलेंगे सातवें वेतनमान के अनुसार। अब हम देखते हैं कि कौन-कौन इस फॉर्म को फिल कर सकता है। तो यदि हम एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपने जो है वो टेंथ क्लास या मैट्रिकुलेशन जिसको हम बोलते हैं वो पास करना आपके लिए जरूरी है। टेंथ क्लास यदि आपने पास किया हुआ है तो आप इस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं। और यदि आपने आपके पास इंटेलिजेंस वर्क का कोई एक्सपीरियंस है तो आपके लिए और अच्छा ये रहेगा। साथ में एज लिमिट की यदि हम बात करें तो सत्ताईस साल जो है यहाँ की एज लिमिट है, सत्ताईस साल से आपकी ज़्यादा उम्र नहीं होना चाहिए। साथ में यदि आप S C S T category के तो आपको यहाँ पर पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, और यदि आप ओ बी सी कैटेगरी के हैं तो तीन साल के यहाँ पर आपको रिलैक्सेशन मिलने वाला है। और जो भी डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है उनको यहाँ पर चालीस साल यहाँ पर एज रखी गई, तो वो अपने यहाँ पर पूरा देख सकते हैं। अब हम यहाँ पर बात करते हैं बाकी और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें की। तो यहाँ पर एक चीज़ ये बोला गया है कि आप कोई एक सेंटर के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप एक से ज़्यादा फॉर्म यहाँ पर फिल कर सकते हैं, एक से ज़्यादा सेंटर सेलेक्ट करते हैं तो आपका फॉर्म जो है यहाँ पर रिजेक्ट हो जाएगा। तो आप कोशिश कीजिए एक ही फॉर्म फिल कीजिए, दो फॉर्म भरने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। साथ में ये जो वैकेंसी है वो सभी प्रोविजनल है, ये घट भी सकती हैं और बढ़ भी सकती हैं। और बाकी जो चीज़ें यहाँ पर सेम है, यहाँ पर कुछ ज़्यादा हमारे लिए जानने के लिए नहीं है। साथ में यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि the eligibility of candidate in terms of age, education qualification, caste and category etcetera will be determined on the closing date. जो क्लोजिंग डेट है एग्जाम फॉर्म भरने की, जो कि 10 नवंबर 2018 है रात को 12 बजे तक, तब तक जो है आपका रिजल्ट आना जरूरी है। उसके पहले आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। इसके बाद जिन मतलब जो भी टेंथ क्लास में है वो इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते हैं। आपकी एज जो है वो भी 10-11 तक जो है वो कैलकुलेट की जाएगी, तो आप इसका विशेष यहाँ पर ख्याल रखें। अब हम बात करते हैं नॉलेज ऑफ लोकल लैंग्वेज का। तो जहाँ के लिए भी आप जो है अप्लाई कर रहे हैं, जिस भी स्टेट के लिए, जिस भी सेंटर के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज आना जरूरी है। और मैंने आपको सबसे पहले बता दिया था कि कहाँ कहाँ की अप्लाई करेंगे तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज कौन कौन सी ज़रूरी है, ठीक है। तो आप उसको जरूर देख लीजिए। और आपको जो जॉब लगने वाली है, ज़रूरी नहीं है कि आपने अहमदाबाद के लिए अप्लाई किया तो आपका जॉब जो है वो अहमदाबाद में लगे, या भोपाल के लिए अप्लाई किया तो भोपाल में लगे, आपकी जॉब जो है वो कहीं भी लग सकती है ऑल ओवर इंडिया में। अब हम बात करते हैं कि इसका स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या रहने वाला है। तो टोटल ये जो एग्जाम होने वाला है ये तीन टीयर में होने वाला है, टीयर वन, टीयर टू और टीयर थ्री। टीयर वन के लिए हम यहाँ पर बात करें तो आपको यहाँ पर जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिलेंगे। टोटल हंड्रेड नंबर का यहाँ पर जो है पेपर होगा, हंड्रेड क्वेश्चन आपको यहाँ पर हम मिलेंगे और टोटल दो घंटे का यहाँ पर पेपर होने वाला है। टोटल यहाँ पर चार पार्ट होंगे, जनरल अवेयरनेस के चालीस क्वेश्चन होंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे, लॉजिकल एनालिटिकल एबिलिटीज के ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज के ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे। तो जनरल अवेयरनेस तो मैं लगातार आपको यहाँ पर कंप्लीट करा ही रहा हूँ, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए आप हमारी फाइव हंड्रेड मैथमेटिक्स क्वेश्चन की जो सीरीज है उसको Follow कर लीजिए, ठीक है। रीजनिंग के ही मैंने कुछ वीडियो अपलोड कर दिया है और इंग्लिश के लिए मैं कोई एक अच्छा अच्छा टीचर आपके लिए जो है वो जल्दी ही लेकर आऊँगा। अब हम बात करते हैं टीयर टू एग्जाम की। तो टीयर टू एग्जाम जो है वो क्वालिफाइंग रहने वाला है। यहाँ पर आपको सिर्फ इसमें बीस मार्क्स लेने लेना है पचास में से, ठीक है। ये आपका डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा, इसमें आपको लिखना पड़ेगा। तो translation of a passage of 500 words, मतलब आपको जो है वो यहाँ पर 500 शब्दों का एक ट्रांसलेशन करना पड़ेगा किसी पैसेज का। साथ में आपकी स्पोकन एबिलिटीज भी यहाँ पर देखी जाएगी। उसके बाद आपका होगा टीयर थ्री, जिसमें जो आपका इंटरव्यू और पर्सनालिटी टेस्ट जो है वो किया जाएगा। अब हम बात करते हैं कि सिलेक्शन आपका किस बेस पर होने वाला है। तो सबसे पहले आपका होगा टीयर वन, जिसमें नेगेटिव मार्किंग होगी वन बाय फोर, ठीक है। तो यहाँ पर वन बाय फोर्थ यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। और जो टीयर वन जो एग्जाम होगा उसमें अनरिजर्व कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं उनको पैंतीस नंबर लाना जरूरी है, ओबीसी के जो है वो थर्टी फोर लाना जरूरी है और एस सी एस टी जो है मिनिमम थर्टी थ्री होना जरूरी है। बाकी कट ऑफ जितना भी जाएगा इससे हायर ही जो है वो जाने वाला है। और यदि आप टीयर वन में सेलेक्ट हो जाते हैं, क्वालिफाई कर लेते हैं, तो टीयर टू का आप एग्जाम दे सकते हैं और टीयर टू को क्वालिफाई करने के बाद आप टीयर थ्री का जो है वो एग्जाम देंगे। और यहाँ पर जो है वो टीयर टू एग्जाम मैंने आपको बता दिया, क्वालिफाइंग होगा, पचास में से बीस नंबर जो है वो लाना जरूरी है। इसके नंबर आपके ऐड नहीं होंगे, नंबर जो ऐड होंगे वो आपके टीयर वन और टीयर थ्री के जो है वो ऐड होने वाले हैं। इसी के बेस पर आपका कट ऑफ जो है वो निकलेगा। उसके बाद आपका जो है वो वेरिफिकेशन होगा और उसमें वेरिफिकेशन जो है आपका कोई भी क्रिमिनल केस नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा जो है ये वेरीफाई करते हैं। साथ में आपका मेडिकल स्टैंडर्ड भी यहाँ पर जो है वो चेक किया जाएगा, मतलब आप जो है वो फिजिकली फिट होना चाहिए, कोई हाइट और कुछ उसमें कुछ भी नहीं मांगा गया, ठीक है। वेट हाइट का कुछ भी यहाँ पर नहीं दिया गया है। अब हम बात करते हैं कि आपको अप्लाई कैसे करना है। तो आप, आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना, W W W dot M H A dot G O V dot in या W W W dot N C S dot G O V dot in पर जाकर जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। और आपकी अप्लाई करने की जो तारीख है वो है बीस अक्टूबर से लेकर दस नवंबर तक। इस डेट को आप याद रखिए। इसके पहले आप कैसे भी करके जो है इसके बीच में आप फॉर्म को फिल कर दीजिए, ठीक है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं आगे, यदि हम देखें तो बाकी चीज़ें आप वहाँ पर देख लीजिएगा कि फोटो वगैरह और सिग्नेचर वगैरह कैसे अपलोड करने हैं। एग्जामिनेशन फीस की बात करें तो आपको जो है यहाँ पर पचास रुपये लगेंगे, जो कि जनरल और ओबीसी कैंडिडेट जो हैं, मतलब जो मेल कैंडिडेट हैं, सिर्फ उनकी यहाँ पर जो है फीस लगेगी। बाकी S C, S T, ex serviceman और फीमेल कैंडिडेट जो हैं उनकी यहाँ पर कोई भी फीस नहीं लगने वाली है, ठीक है। तो सिर्फ पचास रुपये लगेगी जनरल और ओबीसी बॉयज़ के लिए, मेल कैंडिडेट के लिए। तो आप इसको यहाँ पर देखिए और आप जो फीस है वो ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीके से जो है वो पेमेंट यहाँ पर कर सकते हैं। और यदि आप फीस जो है वो ऑफलाइन पे करना चाहते हैं तो 12 नवंबर के पहले आपको किसी भी कंडीशन में पे कर देनी है। तो ये सारी चीज़ें आप याद रखिए और क्लोजिंग डेट का आप विशेष यहाँ पर ख्याल रखें। 10 नवंबर जो है वो लास्ट डेट है, इसके पहले आप कैसे भी करके जो है वो अप्लाई कर लें। और साथ में आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। बाकी जो भी वीडियोस होंगे, जो भी चीज़ें होंगी वो आपको टाइम टाइम पर मिलती रहेंगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि यदि आगे कोई भी नोटिफिकेशन आता है, कैसे तैयारी करनी है, वो सारी मैं आपको वीडियोज़ में बताता रहूँगा। तो ओके फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन मुझे आपको यहाँ पर देनी थी। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताइए, अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। थैंक यू, जय हिंद।